ओके अलो प्रेंट कैसे हो आप सब में हूँ विशी और आप देख रहें बॉन्टू इन्वेश यूटूब चैनल आज का जो हमारा टोपिक है वो निप्टी पे और बेंक डिप्टी पे अनालीसिस है हम निप्टी और बेंक डिप्टी का टेक्निकल और क्या है कि ऑप्सन चे सबसे पहले मिल जाए और क्या है कि हम अभी इंडिकेटर पे सीरीज बना रहें बाद में हम स्टेटेजी पे सीरीज बनाएंगे और अच्छा रिस्पोंस मिला तो हम प्राइज एक्शन भी इसमें एड करेंगे तो यारो अगर आपको लर्ण करना है कुछ जानना है तो इस चैनल को सबस्क्राइब कर लीजिए पहले हम निप्टी का option chain analysis करेंगे बाद में बैंक निप्टी का option chain analysis करेंगे बाद में चार्ट पे देखेंगे कहा support है इन कहा resistance है पहले हम निप्टी की price की बात कर लेते कि जो निप्टी का अभी closing हुआ है वो क्या है कि 11,850 से लेके 11,900 के बीच में कहीं पे हुआ है तो हम क्या है के पहले call side से resistance find करने की courses करेंगे बाद में put side से support find करने की courses करेंगे तो हमें क्या है कि एक निप्टी की range मिल सके तो मैं देख रहा हूँ तो मेरे को सबसे ज्यादा OI कहा मिल रहा है तो मेरे को सबसे ज्यादा OI 11,900 पे मिल रहा है बाद में अगर में put side देखता हूँ तो में वहाँ से क्या है कि support डुलने की courses कर रहा हूँ तो मेरे को 11,800 पे सबसे ज्यादा OI दिख रहा है तो ये हो गया मेरा पहला support जो में 11,800 को रखूंगा तो अगर में क्या है कि सबसे ज्यादा change in OI भी देखूँ तो उसी strike price पे है तो मैं इसा मान सकता हूँ कि 11,800 का जो support है वो थोड़ा क्या है कि ज्यादा important होगा मेरे लिए तो ये हो गई कल के लिए nifty के एक range अगर आपको चाहिए कि nifty किस range में trade कर सकता है तो 11,800 से लेके 11,900 तक nifty कल trade कर सकता है अब हम bank nifty का option chain analysis करेंगे तो उसमें भी हम क्या है कि call side से resistance find करेंगे, put side से support find करेंगे, बाद में हम उसका move देखेंगे, तो अगर मैं cold side देख रहा हूँ तो मेरे को सबसे ज्यादा OI क्या है कि 31,000 पर दीख रहा है, देखो 31,000 पर क्यों दीख रहा है, 2,80,000 है वाँ, जो मेरा 31,000 का जो level है, उसमें क्या है कि resistance मानूंगा, अगर में से आए कि put side देखता हूँ, तो मैं put side support ढूनने की कोसिस करूँगा, तो put side मेरे को क्या है कि 30,500 पर सबसे ज्यादा OI देखने को मिल रहे है, तो मतलब क्या हो कि 30,500 का level है, वो मेरे लिए support की तरह कल वर्क करेगा, तो देखते कल क्या होता है, आपको इससे क्या जानने क मिला कि market की एक range आनने को मिलेगा, कि कल क्या है कि bank nifty 30,500 से ले कि 31,000 के बीच में कहीं trade कर सकता है, आपको देखना पड़ेगा कहा support ले रहा है, कहा resistance ले रहा है, अगर वहां से कुछ है, reversal sign दे रहा है कि इसका resistance है, वहां से ही reverse हो रहा है, तो वहां से आप क्या है कि sort or long कर सक सकते हो, अगर support के पास कुछ दिख रहा है, तो वहां से आप long जा सकते हो, तो अब हम आ चुके निप्टी-पिप्टी के chart के उप, तो पहले देख लेते हैं आज market में क्या हुआ, वह सब देख के बाद में हम क्या है कि कल का कुछ सोचेंगी, तो पहले देख लेते हैं market ने घिर से रिवर्स हो के नीचे आ गया, तो मतलब क्या थे, फियसे भी आज expiry थी, तो दोनों साट मुँ देखने को मिल सकते थी, तो वही हुआ, दोनों साट देखने को मुँ मिला, और जो expiry के दिन, जो closing होती है, वो mostly क्या है कि undecisional type candle बनाती है, और वही किया कि आपको एक open हुआ दिखे, अगर ये market 11,900 से उपर क्या है कि निकल गया, तो मैं इसमें 11,900 तक देखूंगा, देखो option chain analysis ऐसा बता रही है कि ये market क्या है कि अप जाएगा, दोनों निप्टी, बेंट निप्टी में दोनों में, तो अगर ये कल market ये 11,900 का level को break करके उपर निकल गया, त क्योंकि ये previous जो इसका high था, तो वो क्या था 11,950, तो ये मेरा पहला target रहेगा, बाद में अगर ये इसके उपर भी निकल जाता है, तो मेरा दूसरा target होगा, वो 11,980 होगा, अगर ये क्या है कि 11,900 के अब निकल जाता है, और ये कच्छा मूँ देता है, तो मेरा पहला profit booking ह होगा, वो 11,950 पे होगा, क्योंकि देखो, ये इसका high था, इधर क्या है कि दो बार support ले चुका है, तो ये support resistance की line की तरह work कर रहा है, तो ये में 950 पे क्या है कि book कर लूँगा, अगर मैंने ये नीचे से entry नहीं ली, तो में 11,950 पे अगर मेरे को कोई reversal pattern दिखती है, तो में में वहाँ से short position में आऊंगा, मान लेते हैं कि call market क्या है कि morning में थोड़ी से upset दिखाता है, और 11,900 के level से फिर से reversal दे देता है, क्योंकि ये देखो, आज का high है, वो भी क्या है कि reversal point हो सकता है, और वेसे भी 11,900 का level है, तो अगर ये 11,900 से level से अगर कोई reversal pattern दिखा देता है, त इदर से short आऊंगा, तो मेरा पहला target रहेगा, वो 11,850 रहेगा, क्योंकि देखो, ये एक बार इदर के आए कि support ले चुका है, एक बार इदर support ले चुका है, तो हो सके कि इदर से नीचे आए, तो इदर से support लेकर उपर जाए, तो ये जो मेरा है, एगर इदर से में sort लेकिन देखना पड़ता है कि live market में क्या होता है, ये क्या है कि एक analysis है, आपको सोचना पड़ता है कि ये हो सकता है, ये हो सकता है, ये हो सकता है, लेकिन ये analysis है, तो आपको देखना पड़ता है कि उस point पे क्या हो रहा है, उस point पे क्या हो रहा है, बाद में कोई decision लेते हैं तो ये था मेरा निप्टी पे analysis एन चीमपल कल ये 11900 के अबोव निकल गया तो मैं 11950 तक देखूंगा अगर ये 11900 से ही reverse हो गया तो मैं 11850 तक जाओंगा अगर इसको भी break कर देता है तो मैं 11800 तक जाओंगा अब हम आ चुके bank निप्टी के चार्ट के उपर तो इसमें देखते हैं क्या हो सकता है कल तो ये जो अभी ये लेवल पे खड़ा है वो क्या है कि 37750 के आजपास खड़ा है अगर ये कल बूलिस ओपन हुआ और जो 3813 का जो लेवल है अगर वो break करके उपर चलने लगा तो मैं क 31000 मेरा फर्ष्ट टार्गेट रखोंगा वहां तक जा सकता है अगर क्या है कि ये मेरे हाथ में पोजीशन नहीं आई तो मैं क्या है कि अगर 31000 के आजपास से रिवर्सल पेटन देता है सोट साइट की तो मैं सोट आऊंगा इन सिंपल अगर ये 3813 का लेवल कल ब्रेक करके चला जाएगा प्रोपर तरीके से ब्रेक करके जब उपर जाएगा तब मैं इसमें बाई साइट लूँगा और कहां तक रखोंगा 31000 तक अगर ये इसके नीचे आगया चलो मान लेते कि कल ये 3800 के आसपास से नीचे आगया तो मेरा जो पहला टार्गेट रहेगा वह ये इ आज का लो था उसको मैं अपना जो क्या है कि थर्ड टार्गेट मानूगा अगर हो सकता है तो मैं सेकंड टार्गेट के आसपास से ही निकल जाओंगा जो है 3450 अगर मेरे को एकजेट 3800 पे कहीं एंट्री मिल गई तब और अगर मैं ये क्या है कि इधर से सोट नहीं लेता और बैंक निप्टी नीचे आ गया और इस लाइन के आसपास से कहीं आपको क्या है कि बुलिस रिवर्सल दिखा दे तो मैं इधर से बाइसाइड आऊंगा ये भी एक पोसिबिलिटी है क्योंकि ये क्या है कि एक राइजिंग सपोर्ट लाइन मेरे को दीख रहे है जो कि अ और आपको चाहिए जेत, आपने नेच्ट वीडियो में तब तक के लिए टड़ बाइ ज्या